जी, मैं आपको पहली बार यहां मिला amethi में 1999 में। अभी भी आपको याद होगा, आप तब सोनिया गांधी जी के लिए पहली बार कैंपेन कर रही थी। अब आप अपने भाई के लिए कर रही है, कांग्रेस पार्टी के लिए कर रही है। मैं पूछना चाहता हूं, 25 साल में priyanka gandhi vadra में सबसे बड़ा बदलाव क्या है? मैंने शुरुआत की कि आप प्रत्याशी कब बनेगी, आपने कहा मैं फ्यूचर के बारे में नहीं कह सकती, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपने ये 25 सालों में क्या बदलाव आया?
बाल सफेद हो गए और रंगवाने पड़ते हैं।
नहीं, उसके अलावा तो कुछ तो हुआ होगा। ये कहा जाता है ना कि आपने मुझे कहा कि शुरुआत में कहा कि क्या है अगर मैं प्रत्याशी नहीं बनूं, मैं पार्टी के लिए काम करती हूं। लोग समझते हैं कि जब तक आप प्रत्याशी नहीं बनेंगी आपको सीरियस पॉलिटिशियन नहीं माना।
मैंने बहुत कुछ सीखा है। कोई बात नहीं, जनता माने न माने, जब समय आएगा मैं करूंगी। जनता के साथ मेरा एक रिश्ता है, बना रहेगा। और देखिए कि बहुत बहुत सीखा है मैंने, बहुत सीखा है।
कैसे बदली है आप? क्या
राजनीति के बारे में बहुत सीखा है, देश के बारे में बहुत सीखा है, जनता के संघर्षों के बारे में बहुत सीखा है। मेरे ख्याल से जब आप
हार जीत हो, आप राजनीति में रहेंगी, हार जीत हो, क्योंकि ये कहा जा रहा है अगर कांग्रेस तीसरी बार हारती है तो नेहरू गांधी परिवार को धीरे धीरे हटना पड़ेगा, कोई और नया चेहरा आएगा।
देखिए, ये नेहरू गांधी परिवार जो आपने अपने मन में धारणा बनाई है ना, ये हम अपने आप को ऐसे देखते ही नहीं है। हमें कभी ये नहीं सिखाया गया था कि तुम इस परिवार के हो इसलिए तुम्हें ऐसा करना है, और ना मैंने अपने बच्चों को सिखाया। आप मेरे बच्चों से मिले हो, हमारी परवरिश भी ऐसी नहीं हुई। किसी ने ये नहीं कहा, हमें कभी नहीं कहा कि तुम्हें ये बनना है या तुम्हें प्रधानमंत्री बनना है।
फोर्स नहीं किया, फोर्स नहीं किया, कभी फोर्स नहीं किया सोनिया जी ने आप या राहुल को?
हमने दिमाग में नहीं आया। मैं आपको बताती हूँ, एक बार एक ज्योतिषी आए हमारे घर, ऐसे मतलब पॉलिटिकल टाइप के ज्योतिषी थे। अब पिताजी का इंतजार कर रहे थे, मैं गुजर रही थी वहां से, 12-13 साल की होंगी, हाथ देख लिया मेरा, मैं बड़ी होके आप प्रधानमंत्री बनेंगे। पिताजी ने सुन लिया और मुझे डांटा कि तुम क्या कर रही हो, ये सब बातें बिल्कुल तुम्हारे दिमाग में नहीं आनी चाहिए। मतलब कि उनके ये जो धारणा है ना कि हमारे परिवार ने हमेशा सिर्फ सत्ता के लिए, हमें सत्ता चाहिए, हमने राज किया है, हम अपने आप को महाराजाओं की तरह समझते हैं, एकदम एकदम बकवास है। आप मेरे घर आइए, देखिए क्या हम महाराजाओं की तरह रहते हैं या ऐसे जैसे हम कोई बड़ा पता नहीं कैसा परिवार है।
कोई राहुल
साधारण है हमारा जीवन, कुछ ऐसी बड़ी बात नहीं है ना। हमने कभी ये धारणाएं रखी हैं कि हमें कुछ सत्ता चाहिए या सत्ता को किसी भी तरह से पकड़ के रखना है, ये हमारा मकसद ही नहीं है जी। देखिए, जिसने ना, आपने पहले मेरे पिताजी की बात की, जिसने इतनी हिंसा देखी है जो राहुल और मैंने देखी है।
जी
12 साल की उम्र में हमें हमारी जो दादी थी माता जी की तरह थी, हम एक ही घर में रहते थे। आज भी वो घर म्यूजियम बना है, आप देख सकते हैं। और वहां भी आप देखेंगे कि एकदम साधारण टाइप का जीवन। आज आपको यकीन नहीं आएगा कि यहाँ प्रधानमंत्री रहती थी इस लकड़ी के पलंग पे, और जमीन पे चटाई भी नहीं है। तो खैर वो अलग बात है। मैं कह रही थी कि उनकी जब हत्या हुई, हम 12 साल के थे, हमारे घर के अंदर हत्या हुई।
हमने अपनी माँ को देखा, माँ ने उनका शरीर उठा के वो ही ले गई अस्पताल। माँ सदमे में थी, बहुत समय के लिए सदमे में थी। उसके बाद 7 साल बाद हम 19 साल के, भैया 21 साल के थे, पिताजी की मृत्यु होती है और इस तरह से होती है, पिताजी सिर्फ 46 साल के थे। तो हमारे मतलब एक जब ऐसी चीजें होती है ना जीवन में, किसी के भी जीवन में, कोई भी हो जिनके पिता आकस्मिक मौत से गुजर गए हों या कुछ ऐसा होता है, तो किसी के भी जीवन में होते हैं तो जीवन में एक अलग तरह की गहराई आ जाती है, उस जीवन की समझ ही अलग हो जाती है।
तो कोई प्रेशर नहीं आप पर या आपके भाई पर कि या सोनिया जी ने डाला कि आपको राजनीति करनी है?
ये सत्ता पकड़ना, अरे बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।